Class one subject social science lesson seven house we live in. जिस घर में हम रहते हैं, हम सभी को रहने के लिए एक घर की आवश्यकता होती है। ये हमें गर्मी, सर्दी, बारिश और हवा से बचाता है। ये हमें चोरों और जंगली जानवरों से भी बचाता है। हम अपने घर में सुरक्षित महसूस करते हैं। वह घर जहाँ हम अपने साथ रहते हैं, परिवार को हमारा घर कहा जाता है। लोग विभिन्न प्रकार के घरों में रहते हैं, जैसा आप अपनी पुस्तक में दिए गए तस्वीरों में देख रहे हैं। झोपड़ी, बेड़ा, बंगला, इग्लू, तंबू, झोपड़ी। आप गांवों में कई लोगों को झोपड़ियों में रहते हुए देख सकते हैं। झोपड़ियां कच्चे मकान हैं। वे मिट्टी, पुआल, सूखी घास और कैनवास से बने होते हैं। ये घर मजबूत नहीं हैं। कभी-कभी भारी बारिश और तूफान के दौरान इनकी जड़ें और दीवारें टूट जाती हैं। जैसा कि आप अपनी पुस्तक में दी गई तस्वीर में देख रहे हैं, दो प्रकार के मकान, एक कच्चा घर और एक पक्का मकान। बड़े कस्बों और शहरों में लोग फ्लैट, बंगले आदि में रहते हैं। सी पक्के मकान हैं। वे ईंटों, सीमेंट, स्टील या लकड़ी से बने होते हैं। ये मजबूत हैं। कारवां को पहियों पर घर भी कहा जाता है। कुछ स्थान वर्ष भर बर्फ से ढके रहते हैं। ऐसी जगहों पर घर भी बर्फ के बने होते हैं। इन घरों को इग्लू कहा जाता है। इनमें रहने वाले लोगों को एस्किमो कहा जाता है। जिन स्थानों पर भारी वर्षा और बर्फबारी होती है, वहां के घरों की छतें ढलानदार होती हैं। मैदानी और शुष्क स्थानों में घरों की छतें सपाट होती हैं।